कि हमारे मंच पर बैटे हुए हैं आदर्निय मंच और मेरे सामने बैटे हुए हमारे भारती जनता परिवार के सब जन प्रतिनिदी गंड परिवार गंड जो बैटे हुए मैं आप सब को मेरा प्राण आदर्निय आज के मेरा सो भाग्य है कि आप सब जन प्रतिनिदियों के बीच में और आपकी जन प्रतिनिदी की आवास को द्वारा मैं हमारे पूरे मान और सम्मान के साथ हमारे गौरफ शाली ग्रह मंत्री आदर्निय अमिच शाह जी का इस राजस्तान की धरती पर जैपुर की धरती पर स्वागत करने का मुझे मौका दिया है मैं आप सब की और से उनको भाव बाव बीना स्वागत यहां इस मच पर करती हूँ मुझे और हम सब को बहुत खुशी है भाई साथ कि आप कल जैसल मेर में बीस एफ के सतावन में स्थापना दिवस में पधारे और हमारे जवानों कहा उस बॉर्डर के उपर आपने होसला अफ़ाई के और आज उसके बाद आप हमारे भारती जन्ता पार्टी प्रदेश काने से तो अगर उसके मुटमेर में जान जानी जानी जानीती शहीद हो जाता था तो उसका गरे का टैग घर मापिस बोड़ता था झाल झाल ऑगर झाल झाल आपने स्कूल्स की उपर उनका नाम लिखवा दिया गया और साथ में उनकी स्टैचूज बना दिये जाएं ताकि ओ गाउं उनको याद रखे उसके लिए आपको और हमारी भारती जंता पार्टी की मोदी जी की सरकार को मोदी जी को हम सब लोग दिल से धन्यवाद देना चाहते हैं आज आप हमारे बीच में हो हम कैसे आपको धन्यवाद दें आपने हम सब की इज़्जत को हम राजस्थान वालों की इज़्जत को आपने बना के रखाए देश की इज़्जत तो हाई है परंतु यहां के सब परंटों अपनी इज्जत के लिए मरते मारते हैं और आपने हम सब की इज्जत को रखते हुए धारा 370 को हटाया आज वो वादा पुरा किया जिस वादा के पीछे यहां कितने सारे लोग कितने सारे परिवार के लोग यहां बैठे हुए हैं जिनने हर गोषणा पत्र के निकल गई और उन्होंने अपने आप से नहीं देखा इसलिए आज आपको और मोदी जी को हम धन्यवाद देना चाहते हैं कि आप लोगों ने जो वादा किया उसको इतनी तेजी से आपने उसको पूरा करके आज जम्मू और कश्मीर के अंदर शान्ती लाने का काम किया रोज अकपार में पढ़ना होता था कि आज बम फटा आज कोई टेरिरिस्ट गुसा परन्तु जब से यह हुआ है और जब से जम्मू कश्मीर और लदाक को दो केंदर शासित प्रदेश में विभाजित करने का आपने काम किया है इतना एतिहासिक कारे है तब से हम नहीं देख किश्वासी आप सबके रिणी हैं जन संका जो दीपक हमारे आदर्निया पंडित दीन द्याल जी उपाद्ध्याए आदर्निया डॉक्टर शामा प्रशाद जी मुकर जी हमारे परम आदर्निया अटल भिहारी वाजपाई जी और लाल किशन जी अडवानी राज मता साब भै इसे महापुरुष जिन्होंने दुनिया में उस चोटे से दीपक की रोशनी को फैलाने का काम करने की कोशिश की आपने अपने कारेकाल के अंदर भादी जंता पार्टी को देश का ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा राजनेतिक दल बनाकर हम सब का गौरव हम सब को और हम कम मौका दिया आपने कहा कि एक सब्सक्राइब और हम सब उस चीज़ को याद करते हैं जब संसत के अंदर हमारे खाली दो लोग बैठा करते थी दो सीटें हमारी हुआ करती थी आज भादी जंता पार्टी के एतिहासिक बहुमत के साथ आधरनिया मोदी जी के नेत्रित में नेत्रित झाली देश में सुशासन देने का काम चालू हो चुका है फंसाल के रैज के अंदर हमको बहुत कुछ देखने को मिला है इस दो भाट पर थे साल के राज के राज के अंदर हमकों continue कõई मैं समय लेना नहित चाहती हुँ पर नंतों में यादिनाना चाहती हूं कि उनके द्वारा देश की जन्ता को बैंकिंग के साथ जोड़ने का काम किया बैंक अकाउंट नहीं हुआ करते थे भाइस माईयों आपको याद है कि अगर कार्ड बनाने का प्लास्टिक नहीं मिला करता थे बैंक वाले हमारा साथ नहीं देना चाहते थे परंतु इस्तिती बनी कि आज सब के पास कार्ड है और उस कार्ड के साथ हज़ारों सरकारियों के साथ आदर्णिया मोदी जी ने पूरे देश को जोड़ने का काम किया है गरीब परिवार की महिलाएं सोच नहीं सकती थी कि उनको कभी गैस मिल सकता है मैं मुझे याद है कि जब गरीब इलाके के अंदर जाने का मुझा मिलता था और जब उदैपुर डिविजन के अंदर मुझे याद है कि मैंने दौरा किया था तो उस समय चोटे से चोटे कुटिया के अंदर जाने का मुझा मिला उसके अंदर आग सुलग रही थी, जल रही थी वो लकड़ी, कंड़े, उसको इखटा करके, परंतु उस कमरे के अंदर कुछ दिखाई नहीं देता था, इतना धुआ भरा हुआ था, आज उससे मुक्ती देने का काम आदर्निय मोदी जी ने किया है, और गैस के सिलिंडर, गर को पका मकान मिल जाएगा, राज条 même अरण जी भी बैठे हैं, मुझे याद है, कि जब यaking पहली बार मिली थी, स की बासवाडा के बार की बात है, हम लोगों ने जा, आपनाने के कोशिश की तो कोई सोछ भी नहीं सकता था, उसके ड्रोइंग जब लगाए, कि दो कमरे मिले एक वरेंडा मिलेगा च्छत मिलेगा एक किचिन मिलेगा एक सोचाले मिलेगा कोई सोच भी नहीं सकता था कि इस तरीके से मिलेगा और जब देखा तो उन लोगों ने हमसे यह कहा कि सब यह तो एक के दुक्ते लोगों को मिलेगा यह हम लोग सब को तो कहा मिल सकता है नहीं उस समय मुझे याद है और इस देश के अंदर तो कितने हजारों करोडों की संख्या के अंदर लोगों के यहां इस तरीके से गरीब लोगों के घर सिर की उपर छट मिल गया है दन्यवाद तो देंगे ही देंगे हर घर के अंदर विजली पहुचाने का काम किया अब हर मुफ्त इलाज जो गरीब आद्मी है उसको मुफ्त इलाज मिलने का काम है जीस्टी सवर्न आरक्षन ऐसे बड़े-बड़े काम को अंजाम देने का काम आप सबने मिलके किया मोदी जी जब प्रधान मंत्री बने उसके बाद देश का दरजा कहां से कहां दुनिया में केंडर सरकार ने जब आयोध्या का विवाद का हल निकाला कोई सोच भी नहीं सकता था हम लोग सब लड़े हैं हम लोग सब गए थे हम लोग सब ने मंदिर का देखा सब लोगों ने भाशन सुने सब लोगों ने बातिद की और सब लोगों को लगा कि होगा पर हमारे जीव करने का काम करा दिया उसके लिए आप सब हम सब की और से हम बहुत-बहुत आपको धन्यवाद देना चाहते हैं यह तो कुछ ही है काम है इसलिए यह तैह है हम लोग तो बात करते ही रखते हैं पर यह तैह है कि आने वाली सरकार भारती जता पार्टी की भारती जनता पार्टी की होगी ये हम सब सको ध्यान रखने की जरूवत है थोड़ा सा ध्यान दिलाओंगी आजकल कि सर्कार जो है कॉमरेज की सर्कार के अलोट जी की सर्कार अद्रिश है गाउं में जाते हैं तो हम पूछते हैं क्या हो रहा है काम सरकार क्या काम कर रही है सबसे पहले चार आदमी एकटा होंगे तो सबसे पहले कहेंगे एक सब बिजली की मुसीबत है बिजली के हमारे उपर बड़े-बड़े केस लग गए हैं बिजली आती नहीं है पानी की मुसीबत है रोड है नहीं सब कुछ अस्थ व्यस्थ है कानून व्यवस्था और सरकार दोनों गायब आप आर पढ़ते हो रोज तो आप देखोगे लूट हो रही है रोज हत्याय हो रही है सरकार के तीन साल गुजर गए और काम गिंती करने में कुछ आपको मिलने वाले नहीं है आप गिंती करने जाओ तो मिलने वाले नहीं है बस एक ही काम पर लगे है कुर्सी कैसी बचाई जाए घबरात होती है कि मालून नहीं यह चार कैबनेट रिशाफल हुआ यह ध्यान देके कैबनेट रिशाफल हुआ कि भाईया कोई उधर जाने वाला हो तो फिर उसको रोक लो सिर्फ इसी काम की उपर काम चल रहा है और मैं यह कहना चाहती हूं कि सरकार की अपलब्दी के नाम पर आज मैं जो देखती हूं तो कुछ भी कह दिया था तक अगर आप इन योजना को आगे चलाओगे तो भी अच्छा जंता के लिए होगा पर दो हमें मालुम थाख़ाइन टो कोई सरकार करेगी नहीं उन्ने तो तुरंटी योजना बंद कर दिए बंदी नहीं किये पर दो किन किन योजना की नाम तक बदल दिए य अन्नपूर्णा योजना उसके अंदर हम लोगों ने रैशन की दुकानों को लेके उनको मिनी मॉल बनाके विक्सित करने की कोशिश की थी आज वो सब मामला ठप हो गया महिला और गरीब परिवानों को आगे बढ़ाने के लिए भामा शाय योजना के साथ जोड़ने का काम किया तो भामा शाय योजना को खतम कर दिया है और साथ साथ स्वास वीमा योजना थी वो अच्छी तरह से चल रही थी उसको भी रोक देने का काम इनने कर दिया है हमारी ऐसी तमाम योजनाई थी जिसको सरकार ने बन कर दिया और अनपूर्णा रसोई जिसको आप अच्छी तरह से जानते हो उस अनपूर्णा रसोई को बन तो नहीं किया परंतो उसका नाम बदल के इंदिरा रसोई बनाने का काम किया अच्छा काम चलता तो भी मैं कुछ नहीं कहती है नाम तो बदल दिया पर काम नहीं जिस किसम का भोजन वहां दिया जा रहा है तो आप लोग सब ने देखा है वो भोजन भी कैसा जिन जिन योजनाओं को बंद किया है उसको आगे बढ़ाने के उसकी जगे में कोई योजना लाने का काम भी नहीं किया आप लोग सब को याद है कि चुनाओं के पहले हम लोगों ने सब पूरे लोगों के जो लोन माफ करने थे वो लोन माफी हो गई थी तीन पांच और साथ होसपार के मोटर्स जहां जहां चल रहे थे वहां हमने बिजली माफ कराने का काम कर दिया था इतने सारे लोगों को और जब चुनाओं लडने का वक्त आया तो बोले कि दस दिन के अंदर आप चिंता मत करनो दो लाक रुपे के जिनकी उपर करजा है उन सब लोन को करजे को हम माफ करने का काम करेंगे और बिजली का भी इंतिजाम हम करने का काम करेंगे और आपको मालूम है कि आज सपना ही सपना रह गया अभी तक एक भी कदम उस तरफ उठाने का काम इन लोगों ने नहीं किया सबसे ज़्यादा डीजल और पेट्रोल का दाम कहा है कहा है राजस्तान में है मोदी जी ने तो सबकी पीड़ा को मानते हुए उसको कम करने का काम किया दूसरे प्रदेशों न भी उसको कम करने का काम किया परन्तों आज आपने सबने देख लिया कि राजस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा महंगाई अगर कहीं है तो उस पेट्रोल के अंदर इनी कारणों से जंता पूरी तरह से यहां तक तरस्त हो गई है और मन बनाकर बैठी है आदर्णिया भाई साब मैं तो आपको इतना ही कहना चाहती हूँ कि 2023 बहुत दूर नहीं है 2023 की तैयारी के लिए सब लोग बैठे हुए है और मैं आप सब को यह विश्वास दिदाना चाहती हूँ आदर्णिया प्रधान मंत्री जी के साथ साथ आपको भी कि आने वाले समय के अंदर बाहती जंता पार्टी का यह परिवार एक सूद्र